जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, माघ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को मौनी अमावस्या कहा जाता है। मौनी अमावस्या को माघी अमावस्या के नाम से जानते हैं और इस साल मौनी अमावस्या 21 जनवरी दिन शनिवार को मनाई जा रही है। आपको बता दें कि मौनी अमावस्या साल की सबसे बड़ी अमावस्या होती है। इस दिन स्नान व दान काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन मौन व्रत किया जाता है। आप कम से कम इस दिन स्नान दान करने तक मौन व्रत धारण जरूर करें और यदि आप पूरा दिन व्रत कर सकते हैं तो ये सर्वश्रेष्ठ रहेगा। दोस्तों, मौनी अमावस्या के दिन पितरों के नाम से तर्पण करने से उन्हें मुक्ति मिलती है और वे प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद प्रदान करते हैं। साथ ही इस दिन दान करने से कुंडली में मौजूद किसी भी प्रकार के दोषों से मुक्ति मिल जाती है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति के सभी कष्ट दूर होते हैं। दोस्तों, मौनी अमावस्या पर पीपल और तुलसी पूजन का विधान भी है। साथ ही इस दिन भगवान शिव जी की पूजा करने से काल सर्प दोष भी दूर हो जाता है। आपको बता दें कि इस साल मौनी अमावस्या पर 30 साल बाद खप्पर योग बन रहा है। ये योग धार्मिक कार्यों को संपन्न करने और कुंडली में शनि के शुभ प्रभाव के लिए किए जाने वाले उपायों के लिहाज से महत्वपूर्ण माना जाता है और इस बार की अमावस्या शनिवार को पड़ रही है। इस वजह से इस बार शनि अमावस्या का संयोग भी बन रहा है, जिस कारण इस दिन का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ गया है। यह योग काफ़ी पुण्यदायक है। ऐसे में इस दिन किसी पवित्र स्थल और नदियों में जाकर स्नान, दान और पूजा करने से व्यक्ति को कष्टों से छुटकारा मिलता है और शुभ फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, मौनी अमावस्या पर व्रत का विधान है। इस दिन हो सके तो मौन व्रत धारण करें या आप फलाहारी व्रत कर सकते हैं। अगर आप व्रत नहीं भी कर पा रहे हैं तो आप हो सके तो मीठा भोजन ग्रहण करें। ऐसी मान्यता है कि मौनी अमावस्या के दिन गंगा नदी का पानी अमृत बन जाता है। ऐसे में इस दिन गंगा नदी में स्नान करने से व्यक्ति के सभी पाप मिट जाते हैं, साथ ही मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो चलिए अब जानते हैं कि मौनी अमावस्या के दिन स्नान, दान, तर्पण और पीपल पूजा करने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो आपको बता दें कि इस बार माघ माह की अमावस्या की शुरुआत 21 जनवरी 2023 की सुबह छह बजकर सत्रह मिनट पर हो रही है और अमावस्या तिथि की समाप्ति 22 जनवरी 2023 की तड़के दो बजकर बाईस मिनट पर हो रही है। तो ऐसे में उदया तिथि की मान्यता के अनुसार मौनी अमावस्या का पर्व 21 जनवरी 2023 दिन शनिवार को मनाया जाएगा। आपको बता दें कि मान्यताओं के अनुसार मौनी अमावस्या पर ब्रह्म मुहूर्त में स्नान का विधान है और इस दिन ब्रह्म मुहूर्त सुबह पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर सुबह छः बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इस मुहूर्त में स्नान और दान मोक्षदायक माना गया है। हालांकि अमावस्या तिथि 21 जनवरी को पूरा दिन रहेगी, इसलिए ये पूरा दिन स्नान दान करने के लिए शुभ माना जाएगा। और बात करें पीपल पूजा के शुभ समय की, तो आपको बता दें कि अमावस्या के दिन पीपल की पूजा सूर्योदय होने के बाद करनी चाहिए और इस दिन सूर्योदय सुबह सात बजकर चौदह मिनट पर होगा। तो आप पीपल की पूजा सुबह सात बजकर चौदह मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट तक कर सकते हैं। ध्यान रहे, इस दिन राहु काल का समय सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट से लेकर सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। तो आप स्नान, दान और पीपल की पूजा सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट से पहले ही कर लेंगे तो ये श्रेष्ठ रहेगा। और अगर आप पितरों के निर्मित अमावस्या के दिन ब्राह्मण भोज या कोई अन्य कार्यक्रम कराते हैं तो इसके लिए दोपहर का समय श्रेष्ठ रहता है। तो आप राहु काल समाप्त होने के बाद यानी सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट के बाद ब्राह्मण भोज या अन्य पितरों से निमित्त कार्य कर सकते हैं। दोस्तों, इस दिन स्नान करने से पहले आप संकल्प लें। सबसे पहले जल को अपने सिर पर लगाएं और प्रणाम करें। इसके बाद स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहन लें। दोस्तों, पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए पितरों का ध्यान लगाते हुए सूर्य देव को जल अर्पित करें। आप एक लोटे में जल लें और उसमें लाल पुष्प और काले तिल मिला लें। इसके बाद अपने पितरों की शांति की प्रार्थना करते हुए सूर्य देव को जल अर्पित करें। इसके बाद आप विष्णु सहित माता लक्ष्मी का पूरे विधि विधान से पूजन करें। तत्पश्चात आप पीपल की पूजा करें। मौनी अमावस्या के दिन पीपल के पूजन का भी विधान है। कहा जाता है कि पीपल के पेड़ में ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों देवताओं का वास होता है। आप पीपल की जड़ में जल में थोड़ा सा कच्चा दूध मिलाकर चढ़ाएं और उसमें थोड़े से काले तिल भी मिला लें। उसके बाद रोली अक्षत चढ़ाएं और पीपल के पेड़ पर सफ़ेद रंग की मिठाई अर्पित करें। तत्पश्चात आप पीपल के पेड़ को 108 बार कच्चा सूत लपेटते हुए पेड़ की परिक्रमा 108 बार जरूर करें। यदि आप 108 बार परिक्रमा ना कर सकें तो अपनी इच्छा के अनुसार 11, 21, 51 बार परिक्रमा जरूर करें।
दोस्तों, इसके बाद आप इस दिन तुलसी का पूजन भी जरूर करें। आप तुलसी माता को जल चढ़ाएं और विधिवत उनकी पूजा करें और हो सके तो तुलसी की भी 108 बार परिक्रमा लगाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी बेहद ही प्रसन्न होती हैं और आपके घर में धन संपदा की वृद्धि होती है। दोस्तों, मौनी अमावस्या के दिन दीपदान का भी महत्व है। आप शाम के समय एक दीपक तुलसी के पास और एक दीपक शाम को माता लक्ष्मी के सामने जरूर जलाएं या अपने पूजा घर में जलाएं और एक दीपक शाम को पीपल के पेड़ के पास सरसों के तेल का जलाएं। और फिर आप अपने पितरों के निमित्त एक दीपक अपने घर की छत पर जलाएं या अपने घर के मुख्य द्वार पर दक्षिण दिशा की ओर करके एक दीपक जरूर जलाएं। ऐसा करने से पितरों को शांति मिलती है। दोस्तों, मौनी अमावस्या के दिन दान का भी बहुत महत्व होता है। आप मौनी अमावस्या के दिन गरीब या किसी ज़रूरतमंद को तिल, तिल के लड्डू, कंबल, आंवला, अनाज, वस्त्र, धन, पलंग, घी और गौशाला में गाय के लिए भोजन जैसी चीज़ों का दान करें। ऐसा करने से आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, मौनी अमावस्या के दिन चींटियों को शक्कर मिलाकर आटा खिलाना चाहिए। ऐसा करने से कष्टों से मुक्ति मिलती है। इसके अलावा इस दिन मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं और पक्षियों के लिए दाना पानी का भी इंतजाम करें। ऐसा करने से धन धान्य की कभी भी कमी नहीं होती।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।